अब यदि मैं बोलूँगा तो आप कहेंगे राजिनितिक बाद बोल रहे हैं। भई अभी फिलाल अभी ये चेंड ब्रेक करने की जरुवत है। और हम ये कहना चाहते हैं कि आयात निर्यात जो पॉलिसी होती है, वो पॉलिसी हमारे अंदर के संसाधनों को देख कर समझ कर उसके आकलन मुल्यांकन के बाद ही भारत सरकार को तै करना है। लेकिन अब चुकी भारत तो विशु गुरु पहले से था, आगे भी रहेगा। दुनिया जानती है कि विशु गुरु था है, रहेगा। लेकिन विशु के महानायक बनने के लिए क्या हमारे अपने संसाधनों को क्या फोकट में दुनिया के देशों को दे देना। वैसे भी मित्र देश जी उनके साथ लगातार प्रतान मंत्री जी की बाख युद्धता चलती है। पाकिस्तान को 45 लाग दे दिया है डोज। बंगलादेश को दे दिया है 15 लाखे करीब में। पैसा दे रहे हैं। और हमारे पास रेमने संभिशा नहीं है। हम उसके लिए मारा मारी कर रहे हम принया बंगलादेश के पास हात जोड रहे है। हम भारत सरकार से हाथ जोड रहे है कि हम ऐजाएपतार दिया जाए कि पचा से जा कूशी वहां से लाएं। लेकिन क्या मतलब है कि दुनिया के देशों को हमने बिना आकलन और मुल्यांकन किये हुए फुरे दुनिया को देशों को बाट दिया और जब हमारे लोगों को जरूत पड़ रही है तो हम कंगाल की तरह खड़े हुए